बच्चों नमस्कार, मैं विपिन एक बार फिर से रोजगार विद Ankit आपके अपने परिवार में आपका स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं और उम्मीद करता हूं बच्चों बहुत बेहतरीन होंगे, शानदार होंगे, ज़बरदस्त होंगे। तो कैसे हैं आप सब लोग, जल्दी से कमेंट करेगा और जल्दी से बताएंगे। सभी लोग कैसे हैं आप, जल्दी से कमेंट करेंगे और जल्दी से बताएंगे। नमस्कार बच्चों, एक बार फिर से मैं विपिन आपका स्वागत करता हूं रोजगार विद Ankit आपके अपने परिवार और आपकी अपनी क्लास में। तो चलिएगा भाई, योगिता उत्तर प्रदेश पुलिस, जय हिंद साहब, जय हिंद, ठीक है, जय हिंद। अच्छी शाम है सर, बिल्कुल बहुत अच्छी शाम है, सुबह भी अच्छी है, दोपहर भी अच्छी है, रात भी अच्छी है, ठीक है। हाँ चलो सर, आप कैसे हैं? बेहतर हैं, बेहतरीन, बढ़िया, गजब। ऊंचे ख्वाबों के लिए चलिए, चलो चलो ठीक है, ठीक है भाई, यूनिक बहुत बेहतरीन लिखे हैं, बढ़िया लिखे हैं, ठीक है। हम्म, तो I know very well, ठीक है, if you want to achieve in your life something else so you have to do the utmost effort to achieve that thing in your life. Sometimes you don't want to achieve the things only for you, which things is achieved by you, ठीक है, sometimes is useful for others but you should get it. Hindi तात्पर्य ये है कि हम बहुत बारी मेहनत करते हैं तो वो खाली मेहनत क्या होती है, खाली उसका रिजल्ट हमें ही फ्रूटफुल नहीं होता कि हमारे लिए फ्रूटफुल है, हमें ही वो काम आएगा। Suppose that I just achieved a job, ठीक है, इन अ गवर्नमेंट सेक्टर, तो खाली ऐसा नहीं कि जॉब सिर्फ मेरा ही भविष्य बना रही है बेटा, मेरे आने वाले जो नेक्स्ट जनरेशन होगी, मेरे साथ जो माता पिता जुड़े हैं, भाई बहन जुड़े हैं, ठीक है, वो कहीं ना कहीं इस उम्मीद और आशा में होते हैं कि ये आदमी अगर अच्छी जगह सेलेक्ट होता है so our life, our life will be also, ठीक है, वेरी प्लीजेंट एंड हैप्पीएस्ट। तो हमारी भी कहीं ना कहीं लाइफ एक बहुत ही बेहतरीन तरीके से और अच्छे तरीके से मतलब आगे निर्वाह हो सकती है। तो खाली जॉब को ना आप ऐसे मत जोड़िएगा भी मैं जॉब लगा लूंगा और मेरी जॉब लग जाएगी। जॉब बेटा आपकी नहीं लगती है, पूरी फैमिली की लगती है। मानते हो कि नहीं मानते हो, इस बात से सहमत हो या फिर नहीं? कैसी बात कर दी गुरुजी, मेहनत हम कर रहा है तो जॉब भी सिर्फ हमारा ही होगा, ठीक है, जॉब भी सिर्फ करण कुमार का ही होगा, बाकी किसी का नहीं, किसी का कोई हक नहीं, ठीक है, कोई इससे संबंधित नहीं होता। तो मेरा तो मानना ये है कि अगर बेटा आप मेहनत कर रहे हैं तो खाली आपसे जितने भी जुड़े हुए लोग हैं, ठीक है, रीजनिंग पढ़ते हो ना, उसमें ऐसा ही तो होता है ना, छह लोग मेज के दाएं बाएं बैठे हैं, तो वो सब अपना मतलब अपने आप को ऐसा जॉब आपकी लगती है, लेकिन शहंशाह वो बनते हैं।
आई आई थिंक सो, मतलब मेरा ये मानना है। I don't know what you think about that, आपका क्या मानना है, विचार अलग भी हो सकते हैं, ठीक है। तो खाली आप अपने लिए मेहनत नहीं करें, पूरे परिवार को ट्रैक पर लाने के लिए मेहनत करें। सो बी द बेस्ट। और प्यारे बच्चों, जैसा कि earlier I told you about the SSC CGL examination, which kind of jobs, ठीक है, इट ऑफर्स अस, ये हमें कौन सी जॉब ऑफर्स करता है, तो आप समझिएगा one of the best, mini UPSC बोलते हैं इसको। So do the best, income tax inspector, English हम पास करवा देगा पंकज, वादा है, बस क्लास में बने रहिएगा। चलो देखते हैं। तो फिर आज हम लोगों का नेक्स्ट टॉपिक है, come to the point please, narration. कौन सा टॉपिक है? N A double R A T I O N, narration. क्या बोलते हैं इसको? इसको ये भी बोलते हैं D I R E C T, direct and indirect speech. यही बात होती है कि नहीं होती है? Direct और Indirect Speech, शॉर्ट में क्या बोलते हैं? नरेशन बोलते हैं। प्यारे बच्चा शॉर्ट में क्या बोलते हैं? नरेशन बोलते हैं। Gary Sandhu good evening sir, ठीक है। चलो वोकैब्स कराओ प्लीज बेटा, वोकैब्स भी कराएंगे टॉपिक। अब मैं इसको फाइनल करा देता हूँ, चूंकि एक्टिव पैसिव और नरेशन अगर एक साथ हो जाते हैं तो इनकी एक मिक्स एक्सरसाइज भी मुझे आपके लिए लेकर आनी है, ठीक है ना। चलो तो जरा ध्यान से देखो, इसमें दो बातें आपको याद रखनी है। नरेशन होता क्या है, जरा ध्यान से देखो। आपने कुछ इस तरीके का देखा होगा, मैं इसको क्या बोलता हूँ, he says to me, I am a T O C T O R doctor. ये बात अपन यहाँ पर लिखता है I am a doctor. Getting my point? चलो तो जरा ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, I am a doctor हो जाएगा। Getting my point? चलो जरा ध्यान से देखिएगा, मैं इसको क्या बोलता हूँ, मैं इसको क्या बोलता हूँ, ये जो हमारा को इन्वर्टेड कोमा से पहले होता है इसको आप बोलते हैं R E P O R T I N G, reporting verb. क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों, इसको बोलते हैं रिपोर्टिंग वर्ब। ये हमारा क्या होता है, याद रखना मेंस में बहुत बड़ा क्राइटेरिया होता है, यहाँ से इसको हम बोलते हैं R E P O R T double E D, reported speech. क्या होता है? Reported speech. कोई डाउट यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक का ये क्या होता है, ये क्या होता है, चाहे यहाँ कोई भी सब्जेक्ट हो, कुछ भी हो, ये होता है हमारा रिपोर्टिंग वर्ब। क्या होता है? Reporting verb. ये हमारा प्यारे बच्चों क्या होता है? रिपोर्टेड स्पीच होता है। क्या होता है? रिपोर्टेड स्पीच होता है। किसी को कोई डाउट, शक या संदेह, किसी को कोई डाउट, शक या संदेह प्यारे बच्चों यहाँ तक जल्दी से मेरे को बताइएगा, किसी को भी कोई भी डाउट, शक या संदेह।
चलिएगा, अगर किसी को डाउट हो तो बोलो। चलो अब मैं आपको दो तरीके से बातें बता दूं बेटा। टेंस जो होते हैं, एक तो होता है प्रेजेंट और फ्यूचर और एक होता है पास्ट। तो आपको पहली क्या बात याद रखनी है, पहली क्या बात याद रखनी है, ठीक है, पहली ये याद रखनी है। पहले मैं आपको कुछ वर्डिंग सिखा देता हूं, इनको जरा याद रखें। मैं यहां पर लिखता हूं, याद रखें। अगर सेज टू आपको दिया हुआ है तो ये किस में चेंज होगा? जाहिर सी बात है किस में चेंज होगा, जाहिर सी बात है टेल्स में चेंज हो जाएगा। अगर मैं यहां पर बात करता हूं प्यारे बच्चों से टू, तो ये किस में चेंज हो जाएगा, ये किस में चेंज हो जाएगा, टेल में चेंज हो जाएगा। चलिएगा आगे, जरा नेक्स्ट देखिएगा, जरा नेक्स्ट देखिएगा। मैं यहां पर बात करता हूं प्यारे बच्चों सैड टू, किस में बात करता हूं, सैड टू, तो ये किस में हो जाएगा, टोल्ड में चेंज हो जाएगा। पहली बात तो ये। दूसरी बात आपको क्या देखनी है, दूसरी बात प्यारे बच्चों क्या देखनी है, जरा ध्यान से देखो प्यारे बच्चा। एक होता है हमारा एस ओ एन सन, ये क्या होता है, वन टू थ्री। बहुत आसान शब्दों में समझाऊंगा इसको। हम यहां पर क्या बोलेंगे, ये होता है हमारा S U B J E C T subject. भाई प्रॉपर सेंटेंस तो ये हो गया ना, तो ये हमारा हमेशा क्या होता है, सब्जेक्ट होता है। और हम इसको क्या बोलते हैं, ये होता है हमारा O B J E C T object. क्या होता है, ऑब्जेक्ट होता है। किसी को कोई भी डाउट, किसी को कोई भी डाउट, शक या संदेह? हाँ जी जल्दी से बोलिएगा, किसी को कोई भी डाउट, शक या संदेह, कोई डाउट किसी को, किसी को कोई डाउट? चलेगा। नेक्स्ट देखो जरा, नेक्स्ट क्या होना चाहिए, नेक्स्ट देखिएगा जरा, नेक्स्ट क्या होना चाहिए प्यारे बच्चों, जरा ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखिएगा। I am a doctor, तो ये हो जाएगा हमारा रिपोर्टेड स्पीच। अब मैं कह रहा हूं फर्स्ट पर्सन हमारे कौन कौन से होते हैं, फर्स्ट पर्सन कौन कौन से होते हैं प्यारे बच्चा, ये होता है हमारा आई और वी। क्या होता है, आई और वी हमारे क्या होते हैं, फर्स्ट पर्सन होते हैं। सेकंड पर्सन हमारा क्या होता है, यू होता है। थर्ड पर्सन में कौन कौन से आते हैं, या तो बेटा ही हो सकता है, या सी हो सकता है, या फिर क्या हो सकता है, दे हो सकता है। क्या हो सकता है, दे। क्लियर हुआ? आपको क्या याद रखना है, आपको ये बात याद रखनी है, आई और वी हमेशा किसके अनुसार बदलेंगे, बदलते हैं। मैं यहां लिख देता हूं बदलते हैं। आई और वी हमेशा किसके अनुसार, ये एस से मतलब होता है सब्जेक्ट, एस से मतलब क्या होता है, सब्जेक्ट होता है। ओ से मतलब क्या होता है, ऑब्जेक्ट होता है। यू बेटा किसके हिसाब से बदलेगा, ऑब्जेक्ट। अगर यहां पर यू है तो यहां के हिसाब से बदलेगा, चाहे जो भी चीज यहां लिखी होगी वो सब्जेक्टिव मोड पर आकर इधर लिख जाएगी। अगर यहां आई और वी दिए जाएंगे तो वो बदलेंगे सब्जेक्ट के हिसाब से। किसी को कोई भी डाउट, शक या संदेह?
स्पोकन इंग्लिश भी करा दें, ठीक है। According to me the grammar part is most essential to pass any examination, so don't think that he is speaking, he is speaking. The first priority is yours to pass the examination, and over there no spoken communication is required. मेरे भाई कोई भी स्पोकन का कम्युनिकेशन रिक्वायर्ड नहीं है उधर। उधर क्या रिक्वायर्ड है? Only grammar portion. So be the best in that part. आपको उस पार्ट में बेस्ट बनना है। और प्यारे बच्चों आपको एग्जाम निकालना है। After clearing any examination you have lots of time, plenty of time to learn anything else, not to speak of spoken classes. You can learn Tamil, Telugu as well as, ठीक है। तो आप ये बातें भी सीख सकते हैं यार, मतलब स्पोकन अभी इतना मायने नहीं रखता और किसी को देख के मतलब इंस्पायर मत यार ये अंग्रेजी बोल रहा है तो यार मुझे भी सीखने, नहीं भाई, ये देखेगा उसका मतलब क्या पता क्या क्राइटेरिया रहा, उसने कितना मेहनत किया है, कि कितना टाइम दिया है, वो इतना टाइम दे के आया तो क्या मुझे भी इतना देना चाहिए। इतना टाइम अगर मैं यहाँ दूंगा तो मैं कहीं और पहुंचूंगा। इस ऐसे मत सोचो, अपने टारगेट से मत भटको। टारगेट है सीजीएल और वहां बेटा स्पोकन नहीं मांगता, ठीक है। बाद की बात है आप कितना इंप्रूव कर रहे हैं, लेकिन पहले वो आपसे ग्रामेटिकल पोर्शन मांगता है। तो be the best in in that part, ठीक है। चलो ये बात यहां तक क्लियर है तो जरा बताओ, ये दोबारा समझा दो, ठीक है भाई नीतू, ठीक है बिल्कुल बताते हैं। मैं ये कह रहा हूं प्यारे बेटा, ये होता है हमारा सब्जेक्ट, लिखा है ना इधर को एरो लगा के, और ये क्या होता है हमारा ऑब्जेक्ट, ये क्या होता है हमारा ऑब्जेक्ट होता है, ये हमारा सब्जेक्ट होता है और ये हमारा ऑब्जेक्ट होता है। होता है कि नहीं होता है? डेफिनेटली होता है। क्लियर? चलो अब आपको बेसिकली एक बात याद रखनी है, देखो यहाँ की चीजें ना इसके हिसाब से बदलती हैं। अगर यहाँ पर आई और वी, तो आई और वी बदलते हैं सब्जेक्ट के हिसाब से। देखो सब्जेक्ट लिखा है कि नहीं लिखा है, इसको क्या बोलते हैं? सब्जेक्ट। तो आई और वी अगर यहाँ पर दिए जाएंगे, या आई दे दे या वी दे दे, तो ये बदलते हैं सब्जेक्ट के हिसाब से। जो भी सब्जेक्ट यहाँ होगा वो इनडायरेक्ट बनाते हुए यहाँ पर कॉपी हो जाएगा। सपोज करो यहाँ पर यू दे दिया, तो यू किसके हिसाब से बदलेगा? ऑब्जेक्ट के हिसाब से। ऑब्जेक्ट के हमारा जो भी यहाँ लिखा होगा वो इधर लिख देंगे। क्लियर? अगर यहाँ यू दिया हुआ है और अगर यहाँ पर ही, शी और दे दिए हुए हैं तो वो नो चेंज होते हैं। मतलब अगर यहाँ ही दिया हुआ है तो इनडायरेक्ट में भी क्या आ जाएगा, वापस ही ही आ जाएगा। अभी भी मेरे को बताओ, किसी को कोई डाउट, किसी भी व्यक्ति को कोई यहां तक डाउट? क्लियर? अगर बेटा यहाँ यू दिया जाएगा तो यू हमेशा किसके हिसाब से चेंज होगा? ऑब्जेक्ट। जो भी यहाँ लिखा होगा उसको यहां पर लिख देंगे सब्जेक्ट बनाकर। क्लियर? सपोज करो यहाँ पर ये लिखा होता है यू आर ए डॉक्टर, तो यू मी के हिसाब से चेंज होता है, मी का सब्जेक्ट बनकर क्या आ जाता है, इधर आई आ जाता। वो देखो जब सेंटेंस आप सीखते रहोगे ना सब आ जाएगा आपको, आप फिक्र ना करें। यहां तक मेरे को बताएं, किसी को कोई भी डाउट?
हाँ भाई, किसी को कोई भी डाउट? चलो आगे जरा ध्यान से देखिएगा, नेक्स्ट पेज, जरा नेक्स्ट पेज देखो ध्यान से, जरा नेक्स्ट देखिएगा। अब पहली बात, ये रूल फर्स्ट है, क्लियर। ये मैंने बताया सब्जेक्ट बदलते हैं, ये मैंने क्या बताया, सब्जेक्ट बदलते हैं। बेटा मैं एग्जांपल अभी दूंगा, अभी तो मैंने एग्जांपल कराया ही नहीं है आपको। बेटा अर्चना मैंने करा दी थी, ये मैंने करा दी थी, वॉइस इंपेरेटिव सेंटेंस की वॉइस मैंने करा दी थी आपको, ठीक है। चलो जरा ध्यान से देखो, आपको ये याद रखना है, आपको ये याद रखना है, जब जब R E P O R T I N G, जब रिपोर्टिंग वर्ब, जब reporting verb P R E S E N T present या F U T U R E future में, फ्यूचर में दी जाती है, दी जाती है, तब R E P O R T double E D reported speech का, रिपोर्टेड स्पीच का, भाई साहब जरा ध्यान से देख लीजिएगा क्या लिख रहा हूं बहुत अच्छे तरीके से। टेंस, खाली टेंस लिखा है, tense no C H A N G no change रहेगा। बात समझ में आई? मतलब ये he she they you I we यही बदलेंगे, टेंस नहीं बदलेगा। प्रेजेंट दिया हुआ है तो प्रेजेंट ही नीचे रहेगा। कोई डाउट किसी को? किसी को कोई डाउट? हाँ भाई जल्दी से बताओ, किसी को कोई भी डाउट यहाँ तक? चलो जरा ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखो, एग्जाम्पल मैं आपको सिखाता हूँ। अब देखो प्रेजेंट और फ्यूचर तो आपको पता ही होगा, प्रेजेंट का मतलब होता है फर्स्ट फॉर्म और फ्यूचर का मतलब होता है विल होता है, ठीक है भाई। चलो तो जरा ध्यान से देखो, मैंने यहां पर कहा he says to me comma inverted comma I am a doctor, I am a doctor. बात है बहुत आसान, कैसे, जरा ध्यान से देखो। मैंने यहां पर कहा ही सेज टू को किस में चेंज कर देंगे, टेल्स में। यहां क्या लिखा हुआ है प्यारे बच्चा, मी। आपको ये याद रखना है, ये याद रखना है कोमाज, ये कोमाज है, कोमाज के लिए, ठीक है भाई, दैट का प्रयोग करते हैं। ही टेल्स मी, इसके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे? दैट का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? दैट का। अभी मैं आपको क्या पढ़ाया था बेटा, आई और वी हमेशा सब्जेक्ट के हिसाब से बदलते हैं, यही बात लिखी थी ना, आई और we subject के हिसाब से बदलते हैं। सब्जेक्ट क्या है रे बाबू? ही, तो ये यहाँ पर क्या हो जाएगा? ही हो जाएगा। अब ऐसा तो है नहीं कि हम टेंस चेंज नहीं करेंगे, टेंस का मतलब होता है काल, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर जो भी दिया हुआ है कि वो एज it is copy हो जाएगा। अब ही के हिसाब से बेटा, आई के हिसाब से तो एम आ रहा है, ही के हिसाब से क्या हो जाएगा? Is आ डॉक्टर। किसी भी व्यक्ति को कोई शिकायत, दिक्कत, परेशानी, डाउट हो तो जल्दी से बताओ बेटा। प्रेजेंट है तो प्रेजेंट में रहेगा, ये नहीं कि यहाँ प्रेजेंट है तो इसका पास्ट बना देंगे, क्योंकि नरेशन में मोस्टली बच्चा यही दिमाग में रखता है, प्रेजेंट है तो पास्ट बना दो। क्लियर भाई? गोडेक्स कराएंगे ये काम भी, ठीक है, बिल्कुल कराएंगे, आप फिक्र ना करें। एक और सेंटेंस जरा आप मेरे को ध्यान से, ध्यान से बताएंगे, ध्यान से क्या होना चाहिए। मैं एक और यहाँ पर सेंटेंस लिखता हूँ। मैंने कहा, मैंने कहा they will say, say to me you are, you are, you are, you are a. बहुत बेसिक सेंटेंस मैं आपको दे रहा हूं, क्योंकि बेसिक अगर आपको आ गया है तो फिर मैं हाई लेवल आपको करा सकता हूं। जल्दी से देखो क्या होना चाहिए <clears throat> इसको, और बस जल्दी से बताओ आप मेरे को क्या होना चाहिए। चलो भी देखो जल्दी से, जरा ध्यान से देखो कैसे होगा प्यारे बच्चा। बहुत आसान बात है। दे है तो एज it is, will है तो as it is, say to आ रहा है तो किस में चेंज करेंगे? टेल में चेंज करेंगे। मी है तो एज it is, इसके लिए क्या लगाएंगे? दैट का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? दैट का प्रयोग करेंगे। किसका प्रयोग करेंगे? दैट का प्रयोग करेंगे। अब जरा ध्यान से देखिएगा, अब जरा ध्यान से देखिएगा, यहां पर क्या है? यू। क्या पढ़ाया था?
कि यू, आई और वी हमेशा सब्जेक्ट के हिसाब से बदलते हैं और यू हमेशा किसके हिसाब से बदलता है, यू हमेशा किसके हिसाब से बदलता है, ऑब्जेक्ट के हिसाब से। अब ध्यान से देखो दोस्तों, यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है, मी, यहाँ पर ऑब्जेक्ट क्या है, मी। तो मी को इधर लेकर जाएंगे, चूंकि ये तो हमारा सब्जेक्ट है। अब मैंने कहा था जो भी चीज यहाँ लिखी होगी उसको यहाँ पर सब्जेक्टिव वे में लिख दो, आई। मी का सब्जेक्ट क्या हो जाएगा, आई, चूंकि ये सब्जेक्ट है यहाँ पर। बेटा ऑब्जेक्ट को यहाँ पर किस में बदल के लिख देंगे, सब्जेक्ट में। यहाँ देम लिखा होता तो यहाँ दे लिख देते, यहाँ हिम लिखा होता तो यहाँ ही लिख देते, यहाँ हर लिखा होता तो यहाँ शी लिख देते। क्लियर हुआ? चलो अब जरा ध्यान से देखिएगा। अब चूंकि ये हमारा क्या, मैंने क्या बोला था, यदि रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फ्यूचर में, फ्यूचर में ना, तो यहाँ का टेंस नो चेंज होगा, मतलब प्रेजेंट है तो प्रेजेंट में ही रहेगा सेंटेंस। किसी को कोई डाउट, किसी को कोई भी डाउट हो तो बोलो एक बार। हाँ भाई जल्दी से बोलो, किसी को कोई भी डाउट हो प्यारे बच्चों, किसी को भी। I think there should be no doubt here, चूंकि I have just taught you the basic things. ध्यान से देखो एक बार, मैं थोड़ा साइड हो जाता हूं प्यारे बच्चों। क्लियर? अगर सारी चीजें आप लोगों को प्यारे बच्चों क्लियर है तो एक बार थम अप करके बताएं कि सर बिल्कुल क्लियर है, कोई डाउट नहीं है, सो that कि मैं आगे वाले टेंस पर इजीली चल सकूं। क्लियर? चलो तो फिर चलते हैं, चलते हैं फिर अपने नेक्स्ट सेंटेंस पर, चलते हैं फिर अपने नेक्स्ट सेंटेंस पर। अब कुछ बातें जरा ध्यान से देखिएगा। रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में हो तो भाई साहब सल्टी आप थोड़ा सा आगे चल रहे हैं, बिल्कुल मैं I just gonna teach you that, मैं आपको वही चीजें पढ़ाने जा रहा हूं जो आप मेरे से पूछने वाले हैं, पूछ रहे हैं या फिर पूछने वाले हैं कुछ लोग। चलो ध्यान से देखिएगा, याद रखें सर, हम सब याद रखेंगे, बस आप पढ़ाते रहो, आपकी हर बात याद रखेंगे, बस पढ़ाते रहो, कुछ नहीं भूलेंगे, ठीक है। चलो जरा ध्यान से देखिएगा। सर मैं अलग से पूछ रही हूँ इंग्लिश, चलिएगा भाई कमेंट्स बाबू जल्दी से ऊपर हो जाओ थोड़ा सा, स्पीकिंग के लिए मेरी क्लास नहीं है।
बेटा अभी स्पोकन तो नहीं चलता, ग्रामर चलता है, आगे कभी प्लान होगा so you just keep in touch with me. तो अगर कोई ऐसा प्लान होगा स्पोकन वगैरह का तो आपको, ठीक है, ज़रूर इतलाह कर दिया जाएगा। तो अभी ऐसा कोई प्लान नहीं है, अभी तो ग्रामर पोर्शन चला हुआ है for the purpose of competitive examinations. If you want to complete them, ठीक है, तो आप वो पढ़ सकते हैं। अभी स्पोकन तो नहीं चला हुआ है, ठीक है, आगे कभी होगा तो ज़रा ध्यान से देखेंगे, ठीक है। चलो ज़रा ध्यान से देखिएगा, बहुत बेहतरीन। याद रखिए, अब आपको क्या याद रखना है, ठीक है, आपको बहुत महंगी बात याद रखनी है, बहुत ही महंगी बात है। अगर R E P O R T I N G reporting verb, अगर रिपोर्टिंग वर्ब किसमें, अगर reporting verb P A S T past में दे, अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में दे दी जाए, ठीक है भाई बच्चों, अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में दे दी जाए तो सर क्या हो जाएगा, फिर बताओ क्या होगा, ठीक है। तब ये बातें, ये शब्द, तब ये शब्द, जरा ध्यान से देखिएगा, हिंदी में लिखे हैं, निम्न, निम्न में बदल जाते हैं, निम्न में बदल जाते हैं। क्लियर हुआ? ठीक है भाई, बहुत बेहतरीन। सीजीएल के लिए पढ़ेगा विशाल, ठीक है, बहुत बेहतरीन, सीजीएल के लिए पढ़ेगा, गजब, ठीक है, अच्छी जॉब देता है भाई साहब। ध्यान से देखो, तो ये बातें निम्न में बदल जाती है। अगर आपकी रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में दे दी गई है तो आपको याद रखना तब बहुत कुछ बदल जाता है। और आपको ये भी नहीं घबराना कि सब याद कैसे होगा, बेटा पढ़ते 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 सब रट जाता है, ऑटोमेटिकली रट जाता है। राम राम गुरुजी, बहुत मेहनत कर रहे हो, ठीक है, हम भी कर रहे हैं, हाँ बिल्कुल, सिलेक्शन होते ही मिलते हैं, बहुत बढ़िया, ठीक है, मिठाई खिलाऊंगा, शाबाश, ठीक है, डन। जरा ध्यान से देखिएगा, जरा ध्यान से देखिएगा बेटा, इज एम आर किस में बदल जाता है, किस में बदल जाता है, वाज वर में बदल जाता है। किस में बदल जाता है, वाज वर में बदल जाता है। जरा ध्यान से देखिएगा, पहली बात। दूसरी बात क्या याद रखेंगे, ठीक है भाई, दूसरी बात क्या याद रखेंगे, वर्ब की, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म किस में बदल जाएगी, सेकंड फॉर्म में बदल जाएगी। तो सर फिर सेकंड किसमें बदलेगी, अभी बताते हैं। सेकंड फॉर्म किसमें बदल जाएगी सर, ये बदल जाएगी थर्ड फॉर्म में। और बेटा थर्ड फॉर्म क्या होता है, मैं पूरा लिख देता हूं, मैं पूरा लिख देता हूं, हैड प्लस थर्ड फॉर्म में बदल जाएगी। सर थर्ड फॉर्म किसमें बदल जाएगी, ये चौथी बात है, हैड प्लस थर्ड फॉर्म, तो भाई साहब ये रहेगी नो चेंज। कैसी रहेगी? नो चेंज, ठीक है। अब कोई नाले में जाके गिरोगे या नदी में जाके गिरोगे, क्लियर, ठीक है। तो बेटा आपको ये याद रखना है, अगर सेकंड फॉर्म आती है तो थर्ड फॉर्म में, और थर्ड फॉर्म आ रही तो उससे ज्यादा होता क्या, अब अलग से चौथी फॉर्म बनाओगे क्या, आईएनजी में तो जाना नहीं है, तो वो क्या हो जाएगा, नो चेंज हो जाएगा। क्या होने वाला है, नो चेंज होने वाला है, ठीक है भाई, चलेगा। नंबर पांच, नंबर पांच, क्लियर। चलो तो जरा ध्यान से देखेंगे, सेकंड फॉर्म बदलता है, थर्ड फॉर्म में had plus third form no change रहेगा। अब क्या, अब जरा ध्यान से देखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। अगर मैं यहां पर ये कह दूं वाज या वर, वाज या वर और प्लस वर्ब में आईएनजी, देखो व्हाइट से इसलिए लिखा कि आपको दूर से चमक जाए, आपको दूर से चमक जाए, बहुत आसान है। वाज वर प्लस वर्ब में आईएनजी किसमें बदलेगा, बहुत बेहतरीन, जरा ध्यान से देखो, हैड और प्लस बीन किसमें बदलेगा, और प्लस वर्ब में आईएनजी, ठीक है भाई मित्रों, ठीक है भाई। ये इसलिए लिखा है चूंकि ये बहुत बार बच्चों से गुम हो जाता है, बच्चा सर वाज वर आईएनजी आ रहा तो इधर भी वाज वर आईएनजी आ जाएगा, ठीक है। चलो सर आप मेरे बेस्ट हो गए हैं, आपके फैन हो गए हैं, इंग्लिश में आप हमको बेस्ट बना दीजिएगा। Very very thank you, but course complete bad practice set लगातार। बेटा I will do my best, ठीक है। मेरे पास जितनी चीज़ें होंगी, जितना एटमोस्ट मेरे पास होगा, ठीक है, I would like to deliver to you, ठीक है। और खाली आपको ही नहीं, मतलब सभी प्यारे बच्चों को मैं क्यों बढ़ा रहा हूँ, ठीक है, क्यों हम सब लोग मिलकर मेहनत कर रहे हैं। आप देखिएगा मेरे और भी भाई जो मतलब बहुत मेहनत कर रहे हैं, मैथ्स को ले लीजिएगा, जीएस को ले लीजिएगा, ठीक है, पढ़ाते हैं तो पीडीएफ में लग जाते हैं, पीडीएफ से हटते हैं तो फिर पढ़ाने लग जाते हैं, फिर पीडीएफ में लग जाते हैं, they don't, ठीक है, रिमेंबर कि दिन हो रहा है या रात हो रहा है, अंदर पता ही नहीं चलता है। तो इस लेवल की सभी टीचर्स आपके लिए मेहनत करते हैं, तो आप भी मतलब उस मेहनत को जाया ना जाने दें। हाँ जाया ही होता है, ठीक है, हाँ तो जाया ना जाने दें, मेहनत करिएगा, सभी लोग मेहनत कर रहे हैं आपके लिए बहुत, ठीक है, और सब लोग मेरे से भी ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। हाँ बिल्कुल लेके आएंगे सीपीओ के लिए, आप बिल्कुल फिक्र ना करें अजय परमार, ठीक है, नो इशू अबाउट that, ठीक है, very soon I will be there. चलो तो क्लियर हुआ, वाज वर प्लस वर्ब में क्या होगा प्यारे बच्चों, हैड प्लस बीन में I N G हो जाएगा। अब आगे शक्तिमान में ऐसे ही होता था ना, हमें भी बड़ा आया था भाई अब क्या होगा, ठीक है, अब क्या होगा। चलो ऐसे ही आपको लगना चाहिए अब क्या। अगर प्यारे बच्चा हैज और हैव आता है तो फिर किस में चेंज हो जाएगा, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। देखो ये तो आप जानते हैं हमेशा थर्ड फॉर्म होता है, क्या होता है, थर्ड फॉर्म होता है। गेटिंग my point, चलेगा। फिर नेक्स्ट देखेंगे, फिर नेक्स्ट देखेगा, अगर प्यारे बच्चा विल आ गया तो किस में चेंज हो जाएगा, वुड में। मे आ गया तो किसमें चेंज हो जाएगा सर? माइट में चेंज हो जाएगा। एम आई जी एच टी सही लिख गए हैं, ठीक है। हियर किसमें चेंज हो जाएगा? ठीक है, T H E R E there. Now किसमें चेंज हो जाएगा भाई मेरे शेरों? T H E N then. This किसमें चेंज हो जाएगा? दैट में चेंज हो जाएगा। दीज किसमें चेंज हो जाएगा दोस्तों? T H O S E those में चेंज हो जाएगा। विल वुड में, मे माइट में माइट आएगा तो नो चेंज हो जाएगा, और कैन आ रहा होगा तो इसको साहब किसमें चेंज कर लेंगे? कुड में। जल्दी से पूछ के बताओ, पड़ोसियों से भी पूछो, किसी को भी कोई डाउट हो तो प्यारे बच्चों जल्दी से फोन करो और जल्दी से मैसेज करो और जस्ट टेल मी, ठीक है, just tell me sir there is an error here, we are not unable to get that word, ठीक है, why and how it is getting changed into that word, कि ये शब्द इसमें कैसे चेंज हो रहा है वो जरा आप हमका बताइए। तो रोक भैया आ गए एडम लेकर, ठीक है, रोक भैया आ गए एडम लेके, मतलब आपको इतना ही ताकतवर और इतना ही मजबूत इंसान बनना है, ठीक है, मुझे दुनिया की परवाह नहीं, ठीक है, कुछ ऐसा ही, मैं इंसान नहीं हूँ, आपको भी ऐसा सोचना मैं इंसान नहीं हूँ, आई डोंट गेट टायर्ड, मैं थकता नहीं हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं, खाना पीना सब एक तरफ, I am not a human being, ठीक है, until I am preparing for my examinations, जब तक मैं सरकारी नौकरी का तैयारी कर रहा है, ठीक है, मेरे लिए आराम जैसा शब्द कोई डिक्शनरी में नहीं है रे दोस्तों, ये दुनिया वालों, ऐसा कुछ मतलब धांसू आप भी अपने डायलॉग्स बना कर रखें, दुनिया पेल रही है डायलॉग्स, आप भी पेलो ना अपने, क्यों भाई? <clears throat> बेटा आज <clears throat> अजय परमार, आज चाय नहीं है यार, आज मतलब मैडम नहीं है यहाँ पर तो चाय नहीं बनी है, ठीक है, आज चाय नहीं मिली है सुबह से, मतलब दिमाग बस ऐसे ही हो रखा है आज। चलिए तो जरा ध्यान से देखेंगे भाई दोस्तों, जरा ध्यान से देखेंगे चीज़ों को, क्लियर है ना यहाँ तक, क्योंकि देखो ये सब कुछ डिपेंड करेगा बेटा। स्टेनोग्राफी के लिए भी आप ले सकते हैं class, there is no issue, आप इसको ठीक है बहुत अच्छे से, क्योंकि ये टैप रूट होगी आगे के आगे के, ठीक है। चलो तो जरा ध्यान से देखिएगा, चलते हैं फिर नेक्स्ट, चलते हैं इसी बात पर नेक्स्ट, आगे जरा थोड़ा सा और याद रखें। और देखो ये आपको ना रटना नहीं है, ये पढ़ते पढ़ते सब पता चल जाता है, दिस दैट में, दीज दोज में, क्लियर। चलो जरा ध्यान से बेटा। रवि कुमार जी, यूपीपीसीएल सिलेबस के बारे में आपको कंप्लीटली वीडियो दी जा चुकी है, सर ने भी बताया था और मैंने भी अपनी क्लास में, ठीक है, absolutely I just imparted all kind of knowledge about that regarding English, तो सब मैंने आपको बताया था, आप थोड़ा सा वहां से देखिएगा।
चलो ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, आपको ये याद रखना है टुडे किसमें चेंज करना है, टुडे को किसमें चेंज करना है, जब पास्ट दे रखा हो दैट डे, किसमें चेंज हो जाएगा, दैट डे। नेक्स्ट देखिएगा सर, नेक्स्ट देखिएगा sir, T O M O double R O W, tomorrow को किसमें, टुमारो को किसमें, the next day, the next day, ठीक है। नेक्स्ट हो जाएगा Y E S T E R D A Y yesterday, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, the P R E V I O U S previous day, क्या हो जाएगा, द प्रीवियस डे। तो ये सारी चीजें, ये सारी चीजें मतलब आपको तब बदलनी है जब ऑलरेडी आपको इधर क्या गिवन होगा, पास्ट गिवन होगा। अब जरा मैं आपको सेंटेंस देता हूं, बहुत बढ़िया और बेहतरीन तरीके से हम चीजों को सीखने वाले हैं। इसने कहा ही सैड टू मी, क्या बात है, यू आर ए टीचर, तुम एक टीचर हो, बहुत अच्छी बात। ई फालतू लग गया है, इसको वापस करो। चलो ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखो, ये हमारा एक सेंटेंस है, इसको इनडायरेक्ट में आपको चेंज करना है, ठीक है। चलो बहुत बढ़िया है, ठीक है भाई रमेश सिंह, जरा ध्यान से देखो प्यारे बच्चे कैसे होगा ये। ही है एज इट इज आ जाएगा। सैड टू को दोस्तों मैंने बताया था सैड टू चेंज होता है टोल्ड में, किसी को कोई डाउट शक नो सर, ठीक है। ही टोल्ड मी, इसकी जगह हमको क्या लगाना है, दैट लगाना है। क्या लगाना है, दैट लगाना है। कोई डाउट शक किसी को, चलिएगा। क्लियर कैसे नहीं आ रहा बेटा, वीडियो क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा प्लीज एक बार आप, ठीक है, अपना फोन में एक बार वीडियो क्वालिटी बढ़ा लीजिएगा आप, समझ में आ जाएगा, ठीक है, दिख जाएगा, विजिबल हो जाएगा। इसकी जगह क्या हो जाएगा, दैट। अब जरा ध्यान से देखो, यू किसके हिसाब से चेंज होता है, ऑब्जेक्ट के हिसाब से। किसके हिसाब से, ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो जरा ध्यान से देखेंगे, यू ऑब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है, तो मी का सब्जेक्ट क्या बनाएंगे, इधर आई बनाएंगे। क्या बनाएंगे, आई। अब मैं आपको क्या बोला, मैं बोला जब ये पास्ट हो तो ये भी किसमें, पास्ट में। इज एम आर किसमें चेंज हो जाते हैं, वाज वर में, और पास्ट में आई के अकॉर्डिंग क्या आएगा, वाज आएगा। आई वॉज, आगे क्या हो जाएगा, आ टीचर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टीचर हो जाएगा। Getting my point, getting my point, clear. चलो जरा ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखो। नेक्स्ट देखिएगा, they said to me, comma inverted comma, comma inverted comma, You do not play with him, with him. बहुत आसान है, बहुत आसान है, जरा ध्यान से देखो, विद हिम हो जाएगा। ठीक है भाई प्यारे बच्चा, विद हिम हो जाएगा। क्लियर? चलो सर वाज कैसे आया? बेटा मैंने ऊपर लिखा था, जरा आप ध्यान से देखो चीजों को, जरा आप ध्यान से देखो। देखो ये लिखा हुआ है यहाँ पर, जब रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में, अब जरा यहाँ सैड टू को टोल्ड में चेंज करा तो पास्ट हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, इज एम आर किस में बदलेगा, किस में बदलेगा, वाज वर में। तो आई के हिसाब से पास्ट में वर वाज ही तो आता है। अभी बोला है ना कि जब इधर रिपोर्टिंग वर्ब आपको पास्ट में दे दी जाएगी, जरा ध्यान से देखो, दे रखा है कि नहीं दे रखा, ये पास्ट ही तो है, ये बेटा पास्ट ही तो है। तो जब ये पास्ट में होगा तो is M R was were में बदलेगा, बताया कि नहीं बताया? बिल्कुल बताया है। ठीक है, चलो तो यही तो बात आपको याद रखनी है कि आई पास्ट में क्या होता है, आई के साथ पास्ट में क्या आता है, वाज आता है। ठीक है, चलो ध्यान से देखो कैसे करेंगे। दे है तो एज इट इज क्या रखेंगे, as it is. Said to को किस में चेंज कर देंगे, टोल्ड में। यहां पर क्या है, मी है, इसकी जगह फिर से क्या लगाएंगे, दैट लगाएंगे। क्या लगाएंगे, दैट। प्यारे बच्चों फिर से यू आ रहा है, अभी मैं क्या बोला है, यू किसके हिसाब से चेंज होता है बच्चों, जल्दी से बताओ किसके हिसाब से चेंज होता है। ठीक है भाई, किसके हिसाब से चेंज होता है यू? प्यारे बच्चों यू होता है ऑब्जेक्ट के हिसाब से। किसके हिसाब से, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या, मी, मी को किस में चेंज करेंगे, आई में चेंज करेंगे। किस में चेंज करेंगे, आई में चेंज करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आई। अब देखो डू नोट आ रहा है, इसका मतलब ये क्या हुआ, प्रेजेंट इंडेफिनिट। डू की सेकंड फॉर्म क्या हो जाती है, डिड नॉट। आगे क्या है, प्ले एज इट इज। आगे क्या है, with as it is. Him है तो ही का पार्ट होता है, तो ये क्या रहेगा, नो चेंज रहेगा, एज इट इज। खत्म, बस फुल स्टॉप आ जाएगा, खत्म, बस फुल स्टॉप हो जाएगा। क्लियर? चलिएगा, कोई डाउट किसी को? आई थिंक होना तो नहीं चाहिए। क्लियर हुआ ना प्यारे बच्चों? जल्दी से बताइए, किसी को भी कोई डाउट, शक, संदेह? बेटा डिड नोट के साथ ना वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, वर्ब की क्या आती है, फर्स्ट फॉर्म आती है। ये बात काहे नहीं समझ रहे हैं आप? जहां भी डिड नोट आ जाता है वहां पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो जो ये कह रहे हैं कि सर प्लेड होना चाहिए, तो जरा चाचा आप एक बात को ध्यान रखें कि ये बात मैंने आपको टाइम एंड टेंस में पढ़ाई है कि जहां भी डिड नोट आ जाता है तो वहां पर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। ठीक है, चलो तो ध्यान से रखना है आपको ये बातें। क्लियर? नेक्स्ट देखिएगा, what should be the next here. मैंने कहा Ram said to me, H O N E S T Y, honesty is the best P O L I C Y policy. Honesty is the best policy. ठीक है भाई प्यारे बच्चों, जल्दी से कमेंट करिएगा और जल्दी से बताइएगा। बहुत बढ़िया है भाई हयात, वेरी गुड, बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। आपको चीज़ें बहुत आसान तरीके से सीखनी है, जितना चीज़ों को आसान तरीके से सीखोगे वो लाइफ लॉन्ग आपको याद रहेगा। और जितना हड़बड़ी में ज्ञान को इकट्ठा कर लोगे ना, मतलब जैसे तैसे कुछ भी दिमाग में घुसा लिया, बहुत जल्द उतना ही जल्दी वो दिमाग से निकल जाएगा। ठीक है, जितना वो बहुत स्लोली दिमाग में बैठेगा फिट, उतना ही यू जस्ट रिमेंबर, ठीक है, it will take a long time to come out from your mind. ठीक है, ध्यान रखिएगा। बहुत बेहतरीन। Ram told me that honesty is the best policy. अरे भैया कोई ऐसा भी आदमी है जो वाज लगा रहा हो? अब इसमें आपको एक बात याद रखनी है भाई दोस्तों, क्योंकि ये भी बात बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखें, ठीक है, याद रखें। U N I V E R S L universal, T R U T H truth, हमेशा हमेशा नो चेंज, नो चेंज रहेगा, नो चेंज रहेगा। क्लियर बेटा? यूनिवर्सल ट्रूथ जो होगा वो हमेशा क्या रहने वाला है, वो नो चेंज रहने वाला है। गेटिंग माय पॉइंट? तो आप उसको बदलेंगे नहीं। तो इसको जरा आप ध्यान से देखिएगा कैसे ये बनेगा, कैसे ये बनेगा, जरा ध्यान से देखें। मैंने यहाँ पर कहा राम, क्या कहा? राम। सैड टू को किसमें चेंज करा? टोल्ड। ये मी है एज इट इज, इसकी जगह इन्वर्टेड कोमाज की जगह क्या हो जाएगा? दैट। अब देखो ऑनेस्टी है तो एज इट इज क्या हो जाएगा? H O N E S T Y honesty. अब ये इज है तो इज में ही रहेगा, is the best policy, honesty is the best policy. Clear हुआ? क्लियर हुआ? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत किसी को? नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्या होना चाहिए। मैंने यहाँ पर नेक्स्ट सेंटेंस आपको नेक्स्ट एग्जांपल दिया, नेक्स्ट मैंने एग्जांपल दिया, मैंने कहा you said to us, comma inverted comma, T W O two and T W O two make four, two and two make four, दो और दो चार बनाते हैं। बहुत अच्छी बात है भाई, अच्छी बात है, दो और दो चार बनाते हैं। अब ये तो देखो एक अलग बात हो जाएगी, क्या कह दें कि सर हम तो छह बना दें, हम तो बाईस बना दें, वो तो वो तो एक अलग बात होती है कि आप कितना बना रहे हैं, जिसके डंडे में दम होता हो तो कुछ भी कर जाए, दो और दो जीरो बना दे, ठीक है। हम कह रहे हैं जीरो होगा तो जीरो होगा, नहीं मान रहा तो कुट के मानेगा, वो तो एक अलग चीज होगी कि भाई आपके डंडे में ज़्यादा दम है तो किसी को डरा धमका के आप कुछ भी बुलवा दो, लेकिन दो और दो अगर मल्टीप्लाई भी करोगे तो भी चार होगा, जोड़ेंगे तो भी चार होगा, ठीक है ना। तो ऐसा ही ये सेंटेंस बोल रहा है, ठीक है। जल्दी से इसका सॉरी इनडायरेक्ट बनाइएगा आप। हाँ बहुत बार होते हैं ना कुछ लोग, मतलब एक अलग लेवल का स्वैग है उनके दिमाग में भी, और उनसे कह रहे हैं भाई साहब ये वही गांव है ना, वो अरे नहीं वो तो नहीं है, तो दुबई है, ठीक है, ये तो दुबई है, अरे वही गांव है जिसमें बोर्ड लग रहा है सामने, ठीक है, तो भाई साहब पानी मिलेगा, ठीक है, अमन भाटी नल ना दिख रहा है सरकारी नल पे पी ले या पानी भी हम ही पिलाएंगे तुझे, तो एक अलग बात है। बहुत बार आपने ये भी देखा होगा भाई साहब ये सड़क कहाँ जाती है, सड़क तो यार कहीं ना जाती, हम भी इसे यहीं देख रहे हैं, ठीक है, हम भी इसको यहीं देख रहे हैं, ये कहीं ना जाते। तो इस टाइप का मतलब एक मेंटलिटी एक अलग बात है, ठीक है, एक अलग बात है, ठीक है ना। तो वो तो एक अलग ही लेवल हो गया भाई, मतलब क्या कर सकता है ऐसे इंसान का आदमी, वो भी गलत नहीं भाई साहब, सड़क तो कहीं नहीं जा रही, हम भी इसको यहीं देख रहे हैं, तो सामने वाला निरुत्तर हो जाता है। हाँ ये अलग बात है कि सामने वाला मतलब अक्षय कुमार हो कि हाँ हाँ चल बाप को मैं समझा, ठीक है, वो एक अलग लेवल हो सकता है। क्यों भाई नीतू सिंह? चलो तो जल्दी से देखें क्या होना चाहिए। तो यहाँ पर आप क्या करेंगे, क्या करेंगे, यू है एज इट इज रहेगा, सेड टू को किस में चेंज करेंगे, टोल्ड, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, अस हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, दैट हो जाएगा, यहाँ पर क्या हो जाएगा, दैट हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। चलो तो ध्यान से देखो, यू टोल्ड अस, इसकी जगह क्या लगाएंगे प्यारे बच्चों, दैट हो जाएगा, क्या हो जाएगा, दैट। आगे का सेंटेंस क्या रहेगा, two and two and T W O two, आगे क्या हो जाएगा, मेक, और आगे क्या हो जाएगा, F O U R four हो जाएगा। किसी को कोई डाउट, शक या संदेह, जल्दी से बोलो भाई प्यारे बच्चों, जल्दी से बोलो, किसी को कोई भी डाउट, शक या संदेह, ठीक है, होना तो नहीं चाहिए, जल्दी से देखो।
चलो क्लियर हुआ? तो चले फिर आगे प्यारे बच्चों, चले फिर आगे। नेक्स्ट देखिएगा, मैं एक दो एग्जांपल और कराता हूं आपको, जरा ध्यान से देखेंगे। नेक्स्ट, अब इससे नेक्स्ट आगे चलते हैं। मैंने यहां पर कहा नेक्स्ट टाइप है ये, दे सैड टू अस, ठीक है, you have not done your work today. Question को थोड़ा अपग्रेड कर दिया है, क्वेश्चन को थोड़ा अपग्रेड कर दिया है, ठीक है। चलो तो टोल्ड के साथ टू नहीं आएगा, हाँ ये तो देखो कॉमन बात होती है, सैड टू का ही टोल्ड बनाए तो वापस टू का ही लगाएंगे आप, ठीक है ना। चलो तो जरा ध्यान से देखो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, दे है तो एज it is रहेगा, सैड टू को किस में चेंज करेंगे, टोल्ड में चेंज करेंगे, यहाँ पर अस है तो एज it is रहेगा, इसको किस में चेंज करेंगे, दैट में चेंज करेंगे, किस में चेंज करेंगे, दैट में। दे टोल्ड अस, उन्होंने हमें बताया कि यू किसके हिसाब से चेंज होगा, बेटा यहाँ पर अस लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, अस लिखा हुआ है, तो अस को किस में चेंज करेंगे, अस को किस में चेंज करेंगे, वी में चेंज कर देंगे। किस में चेंज कर देंगे रे बाबू, वी में आप चेंज कर देंगे। क्लियर, have है तो किस में चेंज हो जाएगा भाई साहब, हैड में चेंज हो जाएगा। नोट है तो नोट में चेंज हो जाएगा, डन है तो डन में चेंज हो जाएगा। अब जरा ध्यान से देखो यहाँ पर क्या लिखा था, यू का इसके अनुसार चेंज होगा वी, यहाँ पर यू के हिसाब से योवर है तो वी के हिसाब से क्या हो जाएगा, आवर, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, वर्क हो जाएगा। टुडे को किस में चेंज करेंगे, that day. Today को किस में चेंज करेंगे, that day में चेंज करेंगे। कोई डाउट किसी को, किसी को भी कोई भी डाउट जल्दी से बोलो भाई प्यारे बच्चों। क्लियर है ना, क्लियर है ना प्यारे बच्चों, जल्दी से देखो। हाँ मैं फिर से रिपीट करता हूँ, जरा ध्यान से देखो बेटा। दे है तो as it is said to को टोल्ड में चेंज करा, अस इसमें चेंज करा, इसकी जगह दैट लगा देंगे। यू किसके हिसाब से चेंज हुआ, अस, अस का सब्जेक्ट क्या जाएगा इधर, वी। तो जब यू के हिसाब से योवर आ रहा है तो जिस बार सब्जेक्ट हमारा यू था तो योवर लिख रहे थे, इस बार सब्जेक्ट we है तो वी का पजेसिव केस क्या होता है, आवर।
जैसे यू का पजेसिव केस, यू का पजेसिव केस your होता है, तो ऐसे ही वी का पजेसिव केस आवर नहीं होता क्या? होता है कि नहीं होता है? डेफिनेटली होता है यार, ठीक है। अब बताओ कोई डाउट किसी को? बेहतरीन समझ में आया, बेहतरीन है ना चीजें, क्लियर है ना आपको, ठीक है। जल्दी से देखो भाई, एक और जरा मेरे को क्वेश्चन बताइएगा। मैंने कहा you said to him I do not, I do not teach them, I do not teach them. देखो चीजें दो दिन में सीख लो, लेकिन सीख लो। चीजें एक दिन में खत्म करनी है और समझ में ना आए, बस पढ़ लिया है, नरेशन समझ लिया है, अपनी अंतरात्मा को ये समझा दिया कि हाँ नरेशन पढ़ लिया है, आना और ना आना that's a different matter, ठीक है, वो एक अलग बात हो गई। किसी ने आपसे पूछा और वहां से समझिएगा आपकी सिट्टी पिट्टी गुम हो गई, यार अब क्या करूं, तो ऐसे मत सीखो। यू चूंकि ऐसे सीजीएल और सीपीओ तो पास नहीं होंगे, यहाँ पर क्या हो जाएगा, टोल्ड हो जाएगा। प्यारे बच्चों यहाँ पर क्या होने वाला है, हिम होने वाला है। You told him, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको क्या करना है, इस बार दैट का प्रयोग करना है। आई किसके हिसाब से चेंज होगा, यू के हिसाब से। आई किसके हिसाब से चेंज होगा, यहाँ के हिसाब से, चूंकि सब्जेक्ट के हिसाब से चेंज होता है, तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा, you do not है तो किस में चेंज हो जाएगा, did not. प्यारे बच्चों टीच है, एज it is आ जाएगा, T E A C H. अब मुझे ये बताओ दैम किस में चेंज करूं? संदीप राज, आपने कौन कौन से एग्जाम क्लियर किए हैं, ठीक है। और बेटा मेरे एग्जाम क्लियर करने से रियली, ठीक है, कोई मैटर नहीं करता, ये कोई मैटर नहीं करता किसी टीचर ने एग्जाम क्लियर किया तो वो आपको तभी बहुत बेहतर पढ़ा सकता है, या फिर बहुत बार ऐसा होता है कि नहीं किया तो कम बेहतर पढ़ाएगा, या कर रखा है तो ज़्यादा, ये कोई मैटर नहीं करता, ठीक है। और मेरे एग्ज़ाम पास करने ना करने से सच में आपको ना तो कोई मोटिवेशन की ज़रूरत है कि यार ये मतलब इस आदमी ने एग्ज़ाम पास कर रखा है, मज़ा है, ठीक है, कोई नहीं। टीचर अपने आप में मतलब एक बहुत बड़ी हस्ती होती है, ठीक है। एग्जामिनेशन मैटर नहीं करती, no one will decide that, ठीक है, फॉर ए जॉब, ठीक है, थ्रू अ जॉब कि ही is better या ही is not better, ठीक है। एग्ज़ाम पास हैं कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, एग्ज़ाम पास हैं बहुत हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मैटर करता है कि आपका पास है कि नहीं है। तो I want you to be the चलो इनकम टैक्स इंस्पेक्टर बना देते हैं, ठीक है। तो आपको हम ये चाहता है, आप ये बनिएगा, हो जाएंगे एग्जाम भी पास, ठीक है। Very soon I will tell you, ठीक है, वेयर I am, ठीक है, कि हम कहाँ हैं। चलो very soon you will come to know about that. जोर से बोल बोल के सबको स्कीम बता दे, है भाई। <laughs> ये बढ़िया था गुरु, ये बढ़िया था, जोर से बोल बोल के सबको स्कीम बता दे, ठीक है। ये बढ़िया था भाई गुरु, मन मतलब गदगद कर दिया एक सेंटेंस ने कि कौन से डिपार्टमेंट में है सर, ठीक है। चलो बताएंगे, जल्दी बताएंगे भाई इसको, और जरा बनाइएगा आप। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यू, ये तो हो गया ना। चलो फिर आगे एक और देखिएगा जरा, देखो आपको ना ये चीज सीखनी है, जहां भी थर्ड पर्सन आ जाएगा, जहां भी प्यारे बच्चा थर्ड पर्सन आ जाएगा, तो जब वो थर्ड पर्सन ही नो चेंज है तो उसका ऑब्जेक्ट, उसका ऑब्जेक्ट और उसका सब्जेक्ट, ठीक है, उसका ऑब्जेक्ट और सब्जेक्ट हमेशा क्या रहेगा, नो चेंज। तो ये क्या रहेगा, देम रहेगा, ये क्या रहेगा, देम रहेगा। गेटिंग, ठीक है। जिसने हर एग्जाम पास किया उसे क्या पता, ठीक है, कि गलती क्या होती है, मतलब फेलियर क्या होती है, ऐसा कुछ नहीं है अभी दोस्त, ठीक है ना। चलो जरा ध्यान से देखो, मैंने यहां पर कहा Mohan said to me, said to me I do not teach you very well, ठीक है। ये क्वेश्चन है, बस इसको और आप मेरे को बता दीजिएगा, बाकी फिर हम कल पढ़ेंगे, कल की क्लास में पढ़ेंगे। <clears throat> जल्दी से बोलो क्या होना चाहिए। Mohan told me that he did not teach me very well. गलत हो गया भाई, गलत कर दियो रे बाबू, गलत कर दियो रे बाबू, ठीक है। अच्छा अच्छा अच्छा, मी है, ठीक है ठीक है, चलो देखते हैं। हाँ बिल्कुल ठीक हो सकता है, बिल्कुल ठीक हो सकता है आशीष, बिल्कुल ठीक हो सकता है। चलो देखो जरा कैसे होगा भाई प्यारे बच्चों, कैसे होगा, जरा ध्यान से देखो, जरा ध्यान से देखिएगा भाई, बहुत आसान है। मोहन है तो एज it is copy हो जाएगा, सैड टू है बेटा तो किस में चेंज हो जाएगा, टोल्ड में चेंज हो जाएगा। मी है तो एज it is आ जाएगा। जे की जगह हम कहाँ लगाएंगे यहाँ पर, दैट हो जाएगा। आई किसके अनुसार चेंज होगा, मोहन के हिसाब से। मोहन भैया एक लड़का है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ही हो जाएगा। ठीक है भाई, चलो जरा ध्यान से देखो, do not को किस में चेंज करेंगे, did not में चेंज करेंगे। किस में चेंज करेंगे, did not में चेंज करेंगे। क्लियर हुआ।
टीच को हम किसमें चेंज करेंगे? फिर से टीच हो जाएगा, फिर से क्या हो जाएगा? टीच हो जाएगा। बेटा यू किसके अनुसार चेंज होता है? ऑब्जेक्ट के अनुसार। किसमें चेंज होता है? ऑब्जेक्ट के अनुसार। ठीक है भाई, तो मी को किसमें चेंज करेंगे? यहाँ पर मी किसमें चेंज होगा? तो यहाँ ऑब्जेक्ट है ना, तो मी किसमें चेंज होगा? जरा ध्यान से देखो, वो ऑब्जेक्ट है तो एज it is उठ के इधर आ जाएगा, मी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? मी। आगे क्या हो जाएगा? वेरी वेल। कोई डाउट किसी को? किसी को भी कोई डाउट? ठीक है, चलिए तो फिर आज की ये क्लास प्यारे बच्चों हम यहीं रखते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको बेहतर और अच्छे तरीके से समझ में आई होगी, बेहतर और एक बहुत अच्छे तरीके से आपको ये क्लास समझ में आई होगी। ठीक है, चलो। अरे वाह मनोज, गले लग जा। ठीक है, बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन। ठीक है, जिस आदमी को पहले इंग्लिश से डर लगता था वो तेईस क्वेश्चन डीपीएससी में इंग्लिश का ठीक करके आया, मतलब गले लगाने वाली बात है यार, मन खुश कर दिया। ठीक है, मन सच में खुश कर दिया भाई दोस्त। अगर डीपीएससी में आप तेईस क्वेश्चन करेक्ट करके आया है तो रियली, ठीक है, आप मेहनती आदमी हैं, आप बहुत मेहनती आदमी हैं, मन खुश कर दिया मतलब। ठीक है बच्चों, देखो हम यहाँ मेहनत कर रहे हैं, आप अपनी तरफ से मेहनत करिएगा, रिजल्ट पक्का है। आर डब्ल्यू ए इधर से मेहनत कर रहा है, आप अपनी तरफ से मेहनत करिए, मतलब रिजल्ट पक्का है। ठीक है, चलो तो सभी प्यारे बच्चों को मेरी तरफ से बहुत बहुत प्यार, ठीक है, और बहुत बहुत धन्यवाद कि आप हम सब लोगों की जितने भी आर डब्ल्यू में टीचर्स मेंबर्स लगे हुए हैं, ठीक है, खाली हम तो बेटा फेस हैं, हमसे भी ज़्यादा मेहनत तो पीछे वाले लोग कर रहे हैं जो आपकी क्लास करा रहे हैं। ठीक है, जो टाइपिस्ट हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, दिन रात पीडीएफ बना रहे हैं आप सब लोगों के लिए, उनकी मेहनत हमसे भी ज़्यादा है। हम पढ़ाकर बैठ जाते हैं लेकिन वो कंटिन्यू वर्क करते हैं, तो उन लोगों को भी आप thanks बोला करें जब आप लोगों की जॉब लग जाए और आप लगे कि you are going to be successful in your life, so many people are behind your success. बहुत सारे लोगों का हाथ होता है आपकी सक्सेस के पीछे। ठीक है अभी प्यारे बच्चों, तो आज की क्लास यहीं रखते हैं, कल मिलते हैं, तब तक के लिए bye bye, see you tomorrow, जय हिंद।